So hey guys the legend of sky lord series के एक और ब्रांड न्यू एपिसोड के अंदर आप सभी का स्वागत है। तो इस एपिसोड की शुरुआत होती है लास्ट एपिसोड के एंड के साथ में, जहां पर जैसे ही Xiao Chen बचाने के लिए पहुंच गया था जियांग मैंग को, तो अचानक से वो अपने आप को एक इल्यूजन के अंदर देखने लगता है, जहां पर एक इल्यूजन गर्ल बहुत ही तेजी के साथ में भाग रही थी, जिसका पीछा कर रहा था Xiao Chen. Xiao Chen उसका पीछा करते करते पहुंच जाता है बीच जंगल में। उसे खुद भी ये बात समझ में नहीं आ रही थी कि आखिर ये उसके साथ में हो क्या रहा है। वो जैसे ही थोड़ा सा आगे बढ़ता है तो उसको नजर आ जाती है जियांग मैंग, जो कि पूरी तरीके से इल्यूजन गर्ल के कब्जे में आ चुकी थी, जहां पर हमें उस इल्यूजन गर्ल के बारे में बताया जाता है और उसका नाम होता है किंग राव, जो कि एक्चुअल में चीफ होती है सोल वैली की, जिसने तुरंत ही अटैक कर दिया होता है यहाँ पर Xiao Chen के ऊपर। लेकिन Xiao Chen ने यहाँ पर खुद को अपने फास्ट रिफ्लेक्शंस की मदद से बचा लिया था, जिसके तुरंत ही बाद अब किंग राव ने यहाँ से भागना स्टार्ट कर दिया था, जहाँ पर साथ ही साथ वो अपने कुछ मैजिकल वायर्स को यूज करती है, जिसकी मदद से वो कंट्रोल करने लगती है जियांग मैंग को। इसी वजह से जियांग मैंग ने उसके कंट्रोल में आकर उसी के पीछे ही भागना शुरू कर दिया था। Xiao Chen भागते हुए उसका पीछा करने लगता है, लेकिन उसे समझ ही नहीं आ रहा था कि ये बार बार आकर अचानक से गायब कहाँ पर हो जाती है। इससे कि Xiao Chen ने दोबारा से उसका जैसे ही पीछा किया था, वो अचानक से ही पहुंच जाता है अपनी ही मैंडेटरी के अंदर, जहां पर अब उसको अपने सामने नजर आ रही थी जियांग मैंग। लेकिन ये सारा का सारा तो इल्यूजन होता है किंग राव का, क्योंकि हम जैसे ही रियल में देख पाते हैं Xiao Chen को, वो एक्चुअल में उस खतरनाक पॉन्ड के अंदर जा चुका था, जो कि पूरी तरीके से होता है पॉइजनस, जिसके अंदर से काफी सारे टेंटिकल्स बाहर निकलते हैं, जो कि जकड़ने लगते हैं Xiao Chen को। और Xiao Chen अपने सामने देख पाता है जियांग मैंग को, जिसको कंट्रोल कर रहे थे किंग राव। वो कहने लगती है कि तुम ये जो इस स्वैम्प के अंदर आ गए हो, एक्चुअल में बहुत ही सारे पॉइजनस माइक्रो इंसेक्ट से भरा पड़ा है। मेरी नजर में ये सभी के सभी पॉइजन से भी ज्यादा खतरनाक है, लेकिन मैं ये देखना चाहती हूँ कि आखिर ये कितना ज्यादा पॉइजनस है। Xiao Chen उससे कहने लगता है कि पहले तो तुम मुझे ये बताओ कि आखिर तुम हो कौन और आखिर मुझसे और जियांग मैंग से क्या चाहती हो। तो वो बताने लगती है कि मेरा नाम है किंग राव और मैं एक्चुअल में चीफ हूँ सोल वैली की, जिसने तभी स्वैम्प के अंदर से काफी सारे टेंटिकल्स निकाले होते हैं, जो कि जकड़ने लगे थे Xiao Chen को। वो चाहकर भी उनसे खुद को बचा नहीं पा रहा था। वो कहने लगती है कि तुम्हारे पास में जो टेक्निक है हेवनली demon पाम, उसके अलावा भी कुछ मूव्स होती हैं जो कि लोगों को पकड़ने में काम में आती हैं, लेकिन चलो अब सबसे पहले मुझे तुम्हारा मास्क निकालना होगा कि आखिर तुम कौन हो, और साथ ही मैं ये भी देखना चाहती हूँ कि तुम कितने हैंडसम हो। अगर तुम मुझे पसंद आए तो मैं तुम्हारे ऊपर दया दिखाऊंगी और तुम्हें जान से नहीं मारूंगी और तुम्हें ऐसी इल्यूजन्स में फंसा दूंगी जिससे कि तुम मुझसे प्यार करने के लिए मजबूर हो जाओगे। लेकिन जैसे ही वो उसके मास्क को निकालने के लिए पहुंच गई थी तो फिर तभी Xiao Chen ने अपनी पावर का यूज किया था और हटा दिया होता है उन सारे के सारे टेंटिकल्स को। और Xiao Chen उससे कहने लगता है कि तुम आकर खुद को समझती क्या हो, क्या तुम्हारे ये छोटे मोटे कारनामे मुझे इतनी आसानी के साथ में फंसा पाएंगे? जरा ये भी तो देख लो कि सामने वाले का कल्टीवेशन लेवल क्या है। किंग राव कहने लगती है कि हाँ बेशक तुमने अपनी पावर के दम पर हरा दिया हो ली को, इसी वजह से मैं तुम्हारी पावर्स को अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहती हूँ। इसीलिए उसने तुरंत ही यहाँ से जियांग मैंग को लेकर जाना शुरू कर दिया था। Xiao Chen जैसे उसका पीछा करते हुए जा रहा था तो फिर तभी अचानक से ही उसके ऊपर एक और कैरेक्टर के द्वारा हमला करना स्टार्ट कर दिया गया था, जिससे फाइट करते हुए Xiao Chen ये कहने लगता है कि तुम जितने भी हो सोल वैली के लोग, क्या ये बच्चों वाले ट्रिक्स को ही यूज करना जानते हो ताकि दूसरे लोगों को बेवकूफ बना सको। इसीलिए वो बिना रुके बहुत ही तेजी के साथ में अपने सामने आने वाले सारे के सारे इल्यूजन्स को तोड़ते हुए जा रहा था, जिस पर तभी अचानक से ही काफी सारी बंदियां आ जाती हैं हमला करने के लिए, जो कि इल्यूजन होती हैं, इसीलिए वो उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाते। लेकिन जैसे ही उसकी स्वॉर्ड सीधी जाने वाली होती है Xiao Chen के सीने में। तो उसको बचाने के लिए अब यहाँ पर सामने आ चुका होता है ली यूनफेई, जिसके सीने के आर पार हो चुकी होती है उसकी स्वॉर्ड और उसका खून भी लग गया था Xiao Chen के चेहरे पर। वो जैसे यहाँ पर यूनफेई को जान से मारने वाली थी तो उसके सामने आ जाता है Xiao Chen. वो इस बात को समझ भी नहीं पाता कि आखिर यहाँ पर यूनफेई कहाँ से आ गया। उसे कहता है कि तुम तो मुझे मारना चाहते थे, फिर आकर तुमने मुझे बचाया ही क्यों? तो यूनफेई उसी स्वॉर्ड को निकालते हुए ये कहने लगता है, ब्रदर Xiao Chen प्लीज मुझे माफ कर दो, हमारे रियल में जो हुआ मैं उसी की वजह से यहाँ पर आया हूँ। आप उस टाइम पर अपना आपा खो बैठे थे, जिसकी वजह से मुझे आपको मारने के अलावा और कोई भी तरीका नजर नहीं आया, क्योंकि आपको बचाने का मेरे पास में और कोई तरीका था ही नहीं। यूनफेई बताने लगता है कि आपके पास में उस वक्त जो पावर थी, मैं भी ये जानता था, आप भी ये जानते थे कि आप हेवनली रियल्म के बियॉन्ड नहीं जा पाओगे, और अगर आप गलती से भी खुद को ज्यादा फोर्स करने की कोशिश करते तो आपके साथ साथ आपकी सोल भी खत्म हो जाती। जिस मोमेंट पर तभी उन लोगों के ऊपर अटैक करने के लिए आ जाते हैं कई सारे कैरेक्टर्स, जिनसे अब यहाँ पर फाइट करना स्टार्ट कर दिया था यूनफेई ने, जो कि इंजर्ड होने के बाद भी बहुत ही शानदार तरीके से फाइट कर रहा था। वो Xiao Chen को बचाने के लिए आगे भागने लगता है कि प्लीज आप मेरे पीछे आइए। उनके साथ में फाइट करते जा रहा था। Xiao Chen को समझ भी नहीं आ रहा था कि आखिर ये सब कुछ क्या हो रहा है, क्योंकि यूनफेई ने काफी सारे लोगों को हरा दिया था, लेकिन जैसे इस पर अटैक होने वाला था तो उसके सामने पहुंच जाता है Xiao Chen, और आखिरकार इन सारे के सारे इल्यूजन्स की चाल भी तो यही थी, क्योंकि फिर तभी Xiao Chen अपने दिमाग के अंदर देखने लगता है प्रिंसेस को, जो कि ये कह रही थी कि हमें नहीं पता कि हम आकर कहाँ से आए हैं, और ये भी नहीं पता कि आखिर मरने के बाद हम कहाँ पर जाएंगे। लेकिन Xiao Chen सोचे पड़ गया था कि आखिर वो ये सब कुछ कैसे देख रहा है। उसे तो ये भी पता नहीं होता कि आखिर ये जगह कौन सी है। प्रिंसेस ये कह रही थी कि जन्म से लेकर मृत्यु तक केवल एक ही चीज है जो कि हम लोग समझ नहीं पाते, आखिर ये जीवन क्यों है और इन सारी मुसीबतों से छुटकारा कैसे पाया जाए। Xiao Chen अपने इल्यूजन के अंदर भागते हुए जा रहा था और वो रियलिटी में भी भागते हुए ही जा रहा था, जिसको बहुत ही गौर से देख रही थी किंग रो। प्रिंसेस कहते जाती है कि इस दुनिया के अंदर जिंदगी एकदम है सपने के ही जैसे, लेकिन वो जैसे यहाँ पर खड़ी होती है वो अचानक से ही बदल जाती है जियांग मैंग के कैरेक्टर में। इसी वजह से Xiao Chen तुरंत ही पहुंच जाता है जियांग मैंग के पास, लेकिन जियांग मैंग ने ही उसके सीने में अपने खंजर को उतार दिया था। रियलिटी में ये कर दिया होता है यूनफेई ने, जो कि रियल नहीं होता बल्कि होता है किंग रो के द्वारा बनाया गया एक इल्यूजन। उसने ऐसा इसलिए किया क्योंकि Xiao Chen के दिमाग में यही सारी की सारी चीजें थी। इतना ज्यादा इंजर्ड होने की वजह से उसके बहुत ही ज्यादा ब्लीडिंग भी होने लगी थी। Xiao Chen देख पाता है कि इसके सामने खड़ी हुई है किंग रो, जो कि उसको ये बता रही थी मैं कभी भी कोई भी इल्यूजन बना ही नहीं सकता, मैं तो केवल लोगों को वही दिखाती हूँ जो कि तुम्हारे अंदर है और तुम उसको क्रिएट करते हो, और ये सत्य है कि कोई कभी भी अपने इल्यूजन से वेकअप हो ही नहीं सकता। इसलिए उसने जैसे उसको मारने के लिए अपने खंजर को हिट किया था तो Xiao Chen ने उसके अटैक को डॉज करते हुए यहाँ से भागना शुरू कर दिया था, लेकिन इंजर्ड हो जाने की वजह से उसकी ब्लीडिंग नहीं रुक रही थी। जिसके बाद हमें अगले ही सीन में दिखाया जाता है दोनों ही एल्डर्स को, मास्टर शिलियांग और चीफ एल्डर को पकड़ के रखा हुआ होता है एल्डर फैंग ने, जिस काम को काफी सारे डिसाइपल्स मिलके कर रहे थे, जिनको बहुत ही ज्यादा पावर्स का यूज करना पड़ रहा था केवल इन दो मास्टर्स को जकड़ने के लिए। चीफ एल्डर और मास्टर शिलियांग दोनों ही चाह कर भी इनसे बाहर नहीं निकल पाएंगे, बल्कि इन दोनों पावर ज्यादा प्रेशर डालने के लिए फैंग ने बना दी होती है एक और फॉर्मेशन। मास्टर शिलियांग कहते हैं कि फैंग तुम आखिर ये क्या कर रहे हो, आखिर तुमने अपने ही लोगों के साथ में गद्दारी करना शुरू क्यों कर दिया? तो एल्डर फैंग कहता है कि सुनो डुआन सीलियांग, हमेशा से ही चीफ बनने की जिम्मेदारी उस बंदे की होनी चाहिए थी जो कि पावरफुल हो और सेक्ट को चलाना भी जानता हो, लेकिन तुम अब बूढ़े हो चुके हो और ना ही उतने ज्यादा पावरफुल हो। अगर तुम यहाँ के लीडर बन के रहोगे तो बहुत ही जल्दी ये सेक्ट पूरी तरीके से बर्बाद हो जाएगा। इसी वजह से मजबूरन मुझे ये सब कुछ करना पड़ रहा है। मुझे ये बहुत ही अच्छे तरीके से याद है कि ये जो फॉर्मेशन को मैं यूज कर रहा हूँ वो भी मुझे सिखाई थी चीफ एल्डर ने। अब जाके पता चल रहा है कि ये मूव कितनी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है कि सिखाने वाले को ही मैंने इससे पकड़ लिया। चीफ एल्डर कहने लगते हैं कि हाँ बच्चे, लेकिन मैंने तुम्हें इसको ब्रेक करना नहीं सिखाया था, इसीलिए अब उन्होंने उस फॉर्मेशन को ब्रेक करना स्टार्ट कर दिया था, जिसकी वजह से जितने भी स्टूडेंट ने उनको पकड़ के रखा था वो सभी के सभी डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं। और इसी मौके का फायदा उठाकर मास्टर सी लियांग यहाँ से भागने की कोशिश करने लगे थे। तो एल्डर फैंग कहता है कि इसको पकड़ के रखो, मैं दूसरे वाले को पकड़ के लेके आता हूँ। जिससे कि इन लोगों ने जैसे ही दोबारा से जकड़ लिया था चीफ एल्डर को, तो एल्डर फैंग तुरंत ही पहुंच जाता है मास्टर शीलियांग के सामने और उससे कहने लगता है कि अब क्योंकि तुम बन चुके हो सेक्ट के चीफ, इसी वजह से तुम्हें चुपचाप मेरी बात को मान लेना चाहिए। शीलियांग कहते हैं कि फैंग, अगर तुम अभी के भी रुक जाओगे तो मैं तुम्हें माफ कर दूंगा और मैं तुम्हें जान से नहीं मारूंगा ताकि तुम हमेशा हमेशा के लिए यहाँ से चले जाओ और मुझसे वादा करो कि तुम दोबारा से कभी भी यहाँ पर नहीं आओगे। तो फैंग कहता है कि शीलियांग, तुम बहुत ही साफ दिल के हो, लेकिन मैं तुम्हारी तरह कोई दयावान इंसान नहीं हूँ। अगर मुझे जरूरत पड़ी तो मैं तुम्हें जान से भी मार सकता हूँ, जो कि मुझे ऐसा करना भी पड़ेगा सेक्ट का चीफ बनने के लिए। तभी जाकर सभी डिसाइपल्स मुझे मानेंगे अपना चीफ, जिसकी वजह से उन्होंने यहाँ पर अपनी बर्निंग पाम को यूज करना स्टार्ट कर दिया था, जिसके लिए शीलियांग यूज करते हैं फ्रीजिंग किल पाम टेक्निक को, जिन दोनों की पावर्स एक दूसरे के साथ में क्लैश कर रही थी, लेकिन मास्टर शीलियांग की मूव उनके सामने टिक नहीं पाती। शीलियांग कहने लगते हैं कि मैंने आज तक तुम्हें कभी भी ऐसी किलिंग मूव्स तो सिखाई ही नहीं थी। तो फैंग उनसे कहता है कि मास्टर, मैं केवल तुम्हारे भरोसे कैसे रह सकता हूँ, क्योंकि मुझे तो आने वाले टाइम में बनना था चीफ। जिसकी वजह से शीलियांग ने तुरंत ही यूज करना स्टार्ट कर दिया होता है अपने आइस फ्लेम पाइथन को, जिस पाइथन ने बहुत ही ज्यादा गुस्से के साथ में अटैक करना स्टार्ट कर दिया होता है फैंग के ऊपर। जिस मोमेंट पर तभी फैंग रिवील करता है अपनी रेड फ्लेम आयरन बॉडी को, जिस पंच को उसने जैसे ही हिट किया होता है पाइथन के ऊपर, तो वो पाइथन केवल उसी अटैक के साथ में ही डिस्ट्रॉय हो गया था। और उसी पंच को फैंग ने हिट कर दिया होता है शीलियांग को और उससे कहता है कि तुम्हारा अंत निकट आ चुका है, जिसकी वजह से वो शीलियांग को वापस से लेकर आ चुका था चीफ एल्डर के ही पास में। चीफ एल्डर कहने लगते हैं कि एल्डर फैंग, तुमने बहुत ही गलत किया, ये डेडली टेक्निक्स को सीखकर वो भी हमें बिना बताए। तो फैंग कहने लगता है कि हाँ, मैं जानता हूँ कि ये टेक्निक मुझे नहीं सीखनी चाहिए थी, लेकिन आखिर मैं कैसे ही तुम सभी के सामने दब के रह सकता था। मुझे भी अपना नाम कमाना था, मुझे भी बड़ा बनना था। और वो उनकी रखी हुई चाय को पीते हुए कहता है कि डुअन शीलियांग, तुम सच में चाय बहुत ही अच्छी बनाते हो और सब तुम सेक्ट को चलाने के लायक नहीं बचे। चीफ एल्डर कहते हैं कि फैंग, तुम तो आस्तीन के सांप निकले। तो फैंग कहने लगता है कि चुप हो जाओ चीफ एल्डर, तुम बहुत कह चुके हो। इतना याद रखो कि ये दुनिया एक जंगल है और इसमें हमेशा जंगल के ही नियम चलते हैं। केवल सर्वाइव वही करेगा जो कि ज्यादा ताकतवर होगा, कमजोरों को हमेशा मरना ही होगा। इसीलिए वो इन दोनों को यहाँ से ले जाने के लिए कहता है अपने डिसाइपल से। जिसके फिर अगले ही सीन में हमें दिखाया जाता है Xiao Chen को, जो कि इंजर्ड हो चुका था, उसके दिमाग में इल्यूजन्स चल रहे थे, उसे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। यहाँ पर काफी तेजी के साथ में उसके पीछे से ही आ रही होती है किंग रो, जो कि किसी भी हाल में Xiao Chen का पीछा नहीं छोड़ने वाली। Xiao Chen का दिमाग अब बहुत ही ज्यादा बुरी तरीके से घूमने लगा था, उसको समझ में भी नहीं आ रहा था कि आखिर उसको कौन सी डायरेक्शन में चलना चाहिए, क्योंकि तभी अचानक से ही उसको दिखाई देने लग जाती है हेवनली रियल, जो कि रियल नहीं थी और उसी इल्यूजन के अंदर उस पर कई सारे हमले भी किए जा रहे थे। वो जितनी बार भी हमला करने की कोशिश करता तो उसके सामने आ जाया करती थी जियांग मैंग, जिसकी वजह से वो चाहकर भी कुछ भी नहीं कर पा रहा था। Xiao Chen समझ जाता है कि ज्यादा कुछ नहीं, बस ये इल्यूजन्स हैं उसके ही दिमाग के, और अब वो चलते हुए आ गया होता है लेक के पास में। इसीलिए वो अपने माइंड को शांत करने के लिए उसी लेक के अंदर एंटर कर जाता है ताकि अपने दिमाग को ठंडा कर सके और इन सभी के सभी इल्यूजन से भी बचा जा सके। किंग रो उसको ढूंढते हुए जंगल के अब उसी हिस्से में ही आ गई थी। किंग रो कहने लगते हैं कि मैंने तो सोचा था कि तुम एक हीरो होगे, देखने में भी काफी पावरफुल लग रहे थे, लेकिन सोचा नहीं था कि तुम इतनी जल्दी हार जाओगे। सच में लड़के, मैंने तुम्हारे जैसा बेवकूफ नहीं देखा। अब क्या तुम्हारे अंदर इतनी भी हिम्मत नहीं है कि तुम मेरे सामने आकर मेरा मुकाबला करके दिखा सको? तभी हम Xiao Chen को देखते हैं जो कि भले ही पानी के नीचे जा चुका था, लेकिन अभी भी वो इल्यूजन उसका पीछा नहीं छोड़ रहे थे, क्योंकि उसको दिखाई देने लगता है जैसे कि कई सारी ब्यूटीफुल वुमेन उसके पास में आ गई हो, जो कि उसको सीड्यूस करने की भी कोशिश कर रहे थे। लेकिन Xiao Chen कहने लगता है कि नहीं, इन्हें मत देखो, इनको स्मेल मत करो, ना तो इनको छूना है और ना ही किसी भी चीज का टेस्ट लेना है। Xiao Chen अगर तुम डिस्ट्रैक्ट हो जाओगे तो ये लोग तुम्हें जान से मार देंगे, क्योंकि अब एक्चुअल में उनकी संख्या लगातार ही बढ़ते जा रही थी। तभी हम Xiao Chen को देख पाते हैं उसके स्पिरिचुअल वर्ल्ड के अंदर, जिसकी सोल अभी भी एकदम ही सेफ थी। इसीलिए वो अपने आप को यकीन दिला रहा था कि ये सभी के सभी इल्यूजन्स हैं, इनमें जरा सी भी सच्चाई नहीं है। बस उसे इन सभी को हटाने के लिए अपने सेंसेस को यूज करना होगा। अगर वो अपने सारे के सारे सेंसेस को ही ऑफ कर दे तो ये कोई भी इल्यूजन भी क्रिएट नहीं होगा। वो सोच रही थी कि आखिर ये बंदा कहाँ पर जा सकता है इतना सीरियस इंजर्ड होने के बाद भी। डेफिनेटली वो ज्यादा दूर तो गया नहीं होगा। इसीलिए वो अपने इल्यूजन को बढ़ाते हुए कह रही थी कि कायर कहाँ पर छुपकर बैठे हो। लेकिन Xiao Chen की बॉडी से अभी भी ब्लीडिंग हो रही थी, उसका खून बंद नहीं हो रहा था। वो अपने आप से कह रहा था कि बस केवल अपने कल्टीवेशन पे ही फोकस करो, लेकिन ब्लीडिंग होने की वजह से वो सारा का सारा खून आ जाता है पानी के ऊपर, जिसकी वजह से किंग रो को पता चल चुका था कि ये बंदा तो छुपा बैठा है पानी के अंदर। यहाँ तक कि अब तो ये इल्यूजन्स पहुंच गए होते हैं Xiao Chen की सोल बॉडी के तक पास में, जो कि इसकी सोल बॉडी को तक सीड्यूस करने की कोशिश करने लगे थे। हम देख पाते हैं कि किंग रो अब आ रही होती है दोबारा से Xiao Chen को जान से मारने के लिए। इस बार उसको पानी के अंदर ही खत्म कर देना चाहती थी। Xiao Chen अपने आप से कह रहा था कि उसको जो भी करना है वो जल्द से जल्द ही करना होगा, और वैसे भी अभी तक वो टाइगो टेक्निक के लेवल फोर तक नहीं पहुंचा था, क्योंकि अगर उसने ऐसा कर लिया होता तो वो पावर जरूर से उसकी बहुत ही ज्यादा हेल्प करती। लेकिन अब उसने यहाँ पर इन सभी को रोकने के लिए यूज करना स्टार्ट कर दिया होता है अपनी एक और टेक्निक को। जैसे ही किंग रो पहुंचने वाली होती है Xiao Chen को जान से मारने के लिए, तो वो यूज करते हैं अपनी स्काई रोरिंग टेक्निक को, जिसे वो सबसे पहले इल्यूजन्स को मिटाता है और किंग रो पर हिट करने लगता है अपनी सोल डिवोरिंग थंडर को, जिस अटैक ने वाकई में किंग रो को दूर तो फेंक दिया था, लेकिन वो सीरियसली इंजर्ड नहीं हुई थी। और Xiao Chen भी पानी के बाहर आ गया था और वो कहने लगता है इस बच्चे की ये बॉडी अभी इतनी कैपेबल नहीं है कि वो इतने ज्यादा खतरनाक टेक्निक्स को यूज कर सके, क्योंकि केवल इस एक टेक्निक को यूज करने में ही उसकी बॉडी बहुत ही बुरी तरीके से एग्जॉस्ट हो गई थी। Xiao Chen कहने लगता है कि अब मैं समझ चुका हूँ कि तुम जो इल्यूजन्स बनाती हो वो मेरे दिमाग के अंदर झांक के ही बनाती हो, और मैं जान चुका हूँ कि मुझे उनसे छुटकारा कैसे पाना है। इसकी वजह से अब किंग रो के पास में और कोई भी रास्ता नहीं बचा था, क्योंकि अब वो यहाँ से डायरेक्टली ले जाएगी जियांग मैंग को। वो कहने लगती है कि Xiao Chen मैं तुमसे निपटने का रास्ता जरूर से फ्यूचर में निकाल लूंगी। फिर वो तुरंत यहाँ से लेकर चली जाती है जियांग मैंग को, इसका केवल लैंटर्न यहाँ पर गिर जाता है और Xiao Chen उसी को ही देखते रहता है। इसी के साथ में ये एपिसोड भी यहीं पर ही खत्म हो जाता है।